बॉलिवुड जगत की स्मार्टेस्ट एक्ट्रेस काजोल देवगन की तरह ही उनकी बेटी न्यासा देवगन काफी ज्यादा ब्यूडिफुल और गॉर्जियस है अभी ये 19 साल की हैं पर इनके पीछे हैंटसम और पैसे वाले लड़कों की लाएने लगती हैं और अमीर से अमीर लड़का इन्हें डेट करने की खौईश रखता है लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि काजोल की लाडली बेटी न्यासा देवगन को अमीर लड़के ही नहीं बलके बॉलिवुड के चार अबिनेता भी डेट करना चाहते हैं जो इनके पीछे मरे जा रहे हैं तो आखिरकार कौन है वो बॉलिवुड के चार हैंसम अबिनेता जो काजोल की लाडली बेटी को डेट करना चाहते हैं नमबर वान इबराहिम अली खान आजकल पलक तिवारी के साथ रिलेशन्शिप की सुर्खियां बटोने वाले इबराहिम अली खान काजुल की बेटी नियासा देवगन को डेट करना चाहते हैं क्योंकि नियासा काफी होट और प्यारी है इब्राहिम को न्यासा का लोक और उनकी सूजबूज काफी पसंद आती है क्योंकि इब्राहिम कई बार उनसे निजी पार्टियों में मिल चुके है और इब्राहिम को तभी से न्यासा काफी ज़्यादा पसंद है एक लास्ट लाइफ में एक बार तो ये नियासा को डेट करना ही चाहते हैं बहले ही इसके लिए इन्हें कितना ही वेट क्यों न करना पड़े बॉलिवुड के इलिजिबल बैचलर टाइगर शौफ भी अपने से 11 साल चोटी नियासा देवगन को डेट करना चाहते हैं क्योंकि हाल फिलाल में इनका ब्रेक अप हुआ है और इन्हें दिशा पटानी जैसे ही होट और ब्यूडिफुल लड़की चाहिए जो नियासा देवगन है इन्हें नियासा की ड्रेसिंग स्टाइल एटिटूड काफी ज्यादा पसंद है और अगर नियासा टाइगर की गल्फरेंड बनने के लिए तैयार है तो टाइगर भी इन्हेंट डेट करने के लिए तैयार है नियासा को बचपन से जानते हैं आरियन खान क्योंकि नियासा की मम्मी काजोल और इनके पिता शारुख भान बेस्ट फृरेंड है ऐसे में आरियन भी नियासा को अपनी बेस्ट फ्रेंड बनाने के बाद उन्हें अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं क्योंकि इनके पिता की शादी तो काजल से नहीं हो पाई पर ये जरूर नियासा को अपनी वाइफ बनाने में इंट्रेस्टेड है वो इसलिए भी क्योंकि नियासा एक अच्छे परिवार से बिलॉंग करती हैं जहां पर सब काफी सक्सेसफुल हैं और आरियन खान को हमेशा सक्सेसफुल परिवार की लड़की ही चाहिए थी लंदन बेस्ट बिजनिस टाइकून वेदान्त महाजन काफी टाइम से नियासा के गुड लोग के दीवाने हैं और इन्हें डेट भी करना चाहते थी पर जब वेदान्त को पता चला कि नियासा लंदन में पढ़ा ही करने आई है तब उन्होंने थोड़ी एफ़र्ट करके नियासा से पहले दोस्ती की और आज इनके साथ रिलेशन्शिप में भी हैं ऐसे में वेदान्त महाजन ने जो सोचा था वो उन्होंने कर दिखाया